power finance का दम, लाखों करोड़ के 19 सौदों के दम पर शेयर रिकॉर्ड हाई पर। स्टॉक मार्केट न्यूज सुस्त मार्केट में भी आज power finance power finance corporation PFC ने काफी दम दिखाया। इसके शेयर सात फीसदी से अधिक उछाल के साथ रिकॉर्ड हाई दो सौ चवालीस रुपये पर पहुंच गए। इसके शेयरों में यह तेजी 19 कॉन्ट्रैक्ट मिलने के चलते दिख रही है। मुनाफा वसूली के चलते भाव में थोड़ी नरमियां है, लेकिन अभी भी यह दमदार स्थिति में है। स्टॉक मार्केट न्यूज सुस्त मार्केट में भी आज power finance power finance corporation PFC ने काफी दम दिखाया। इसके शेयर सात फीसदी से अधिक उछाल के साथ रिकॉर्ड हाई दो सौ चवालीस रुपये पर पहुंच गए। इसके शेयरों में यह तेजी क्लीन एनर्जी स्पेस में दो दशमलव तीन सात लाख करोड़ रुपए के 19 कॉन्ट्रैक्ट के चलते दिख रही है। इसके चलते शेयरों की खरीदारी बढ़ गई और भाव रिकॉर्ड हाई पर पहुंच गए। मुनाफा वसूली के चलते भाव में थोड़ी नरमियां है, लेकिन अभी भी यह दमदार दिख रहा है। दिन के आखिरी में बीएसई पर यह पाँच दशमलव सात शून्य फीसदी के उछाल के साथ दो सौ चालीस दशमलव शून्य पाँच रुपये के भाव पर बंद हुआ है। किन कंपनियों के साथ पावर फाइनेंस ने किया है सौदा? पावर फाइनेंस लाख करोड़ रुपए के 19 सौदे हासिल किए हैं। ये सौदे एनर्जी ट्रांजिशन के लिए लीडिंग फंडिंग रूप में स्थापित करने की कंपनी की योजना का हिस्सा हैं। कंपनी ने जिन कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किए हैं वे solar, wind, green hydrogen, battery storage, vehicle space के साथ साथ green energy green energy equipment साथ हैं। कंपनी ने 21 जुलाई को लॉन्च किया एनसीडी इश्यू। कुछ दिन पहले 21 जुलाई को पावर फाइनेंस रुपए के non convertible debenture NCD public issue launch किया था। इस इश्यू में 4,500 करोड़ रुपए का ग्रीन शू ऑप्शन की मांग बढ़ने पर एनसीडी का साइज बढ़ाया जा सकता है। इस प्रकार कंपनी ने 5000 करोड़ रुपए का इश्यू खोला है। तीन रेटिंग एजेंसियों केयर रेटिंग्स, क्रिसिल और इकरा ने इसे स्टेबल आउटलुक साथ ए रेटिंग दी हुई है, जो किसी एनसीडी इश्यू को बहुत कम मिलता है। यह इश्यू 21 जुलाई को खुला था और 28 जुलाई को बंद होगा। हालांकि 28 जुलाई के पहले भी यह इश्यू बंद हो सकता है और 28 जुलाई के बाद भी खुला रह सकता है।